ये आकाश्वानी है आज हम आपको जो नाटक सुनवाने जा रहे हैं उसका शीर शक है विलाप ये नाटक ओडिया कहानिकार कालिंदी चरण पाणी ग्रहे के लिखे कहानी मानसेर विलाप पर केंद्रित है इस कहानी का हिंदी नाटे रोपांतर चिरण जीतने किया है और निर्देशक है विनोध कुमार तो लीजिए सुनिए नाटक विलाप ये अपने अच्छा किया मागिया चाचा मालूम है तीन महीने हो गए मुझे यह आए हुए पहली बार किसी अपने की शकल देखने को मिली है थोड़ी भाजी तो और लीजिए ना अरे बस बस हो गया मिटा हो गया कभी कभी सोचता हूं कि बेकार ही फॉरस्ट ऑफिसर बना में वैसे आज आप इधर केसे आ गए यह आवाज यह तो उसी की आवाज है मुझे मालू मैं मैं पैचानता हूं इस आवाज को यह उसी की आवाज है जाचा जी अरे जानक आपको क्या हुआ जाचा जी उस लकड़ हारे ने ठीक कहा था रात को इस जंकल में आज भी उसका विलाप सुनाई देता है तुम उसे पूछ रहे थे न मैं यहाँ जानक कैसे आ गया जी जी पता है कल रात सपने में मैंने तुम्हारी स्वरगया चाची को देखा था उसके साथ राज कुमारी भी थी दोनों ने मुझे बहुत डाटा बहुत कोसा जैसे कि मैं सच मुझ को यप रहा थी हूं राज चौदा मील पैदल सपर पता नहीं कैसे तुम्हारी किया मैंने मुझे तो पता भी नहीं था कि तुम यहीं हो यहां के फॉरेस्ट ऑफिसर हो कि कितने बरस हो गए तुमसे मिले है अच्छा हुआ हुआ कि तुमने मुझे मुझे देख लिया कि पर उसकी आवाज यह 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 उसी की आवाज है जयते तिन तुम्हें लगता नहीं जैसे अपनी प्रिया से बिच्छड़ा हुआ कोई प्रेमी विलाब कर रहा हूं सुनो प्रेमी विलाब आगिया चाचा आप किसकी बात कर रहे हैं जंगल के इस रेस्ट हाउस में आज म मेरे और आपके सवान कोई नहीं दोकर रहे हैं रात में ग्याद कम इदर कोई आ नहीं वह यह पहुर holistic बनते यह भी नहीं जानते हैं लेकिन तुम ड्यूक को जानोगे भी कैसे यह तो 26 साल पुरानी बात है 26 साल पहले जाजा जी आप तो उस जमाने की बात कर रहे हैं जब आप राजा इंद्र जीत सिंग देव के यहां नौकरी करते थे आरे वही तो ड्यूक राजा साब के शिखारी कुत्ते का नाम था बटा अग्षिए उसकर ने की हवास सुनाई दे रहे है पर चाचा जी ट्यूक तो 26 साल पहले था या आप क्या बोल रहे हैं मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा है ठीक कहते हो तुम ठीक अब तक जिन्ता कहां होगा यह तो उसकी प्रेतात्मा है जतिन उसकी प्रेतात्मा जंगल में उसी जगह पर बन रहा रही है उसकी प्रेतात्मा जहां जहां सब कुछ घटा था हां ऐसा क्या घटा था जाचा जी जतिन अब मैं मानने लगाऊं कि बेजुबानों के जिस शाप ने राजा साहब का सुक वैभव का संसार उचाड़ दिया था उसी शाप ने मेरे घर को भी आज में सब बताऊंगा और अपना पराद भी स्विकार करूंगा 27 वर्ष पहले मैं राजा साहब का परसनल अटेंडेंट था लेकिन मेरा असली काम था डियूक की देखभाल विलायती नसल का वो शिखारी कुट्था राजा साहब को बहुत प्रिया था था वो बड़ा ही ताकतवर खूंकार लेकिन मुझसे मुझसे वो बहुत हिला मिला हुआ था बहुत हिला मिला हुआ वो मेरा हर इशारा समझता था मेरी हर बात मानता था लेकिन उस दुरगटना के बाद वो मुझसे ऐसा नाराज हुआ कि जंदीर तोड़कर जंगल की और भाग गया राजा सापनों से बहुत ढूंडवाया मैं खुद हफ्तों जंगल की खाक छानता रहा पर वो कहीं नहीं मिला कभी नहीं मिला मैं जानता हूँ कि अपनी प्राण प्रिया के व्योग में वो प्राण प्रिया के व्योग में? कौन थे उसकी प्राण प्रिया? जोली जोली नाम था उसका एक बहुत ही सुन्दर और सुकुमार नन्नी हिरनी क्या हिरनी एक शिकारी कुट्थे का प्यार हिरनी से आरे जतिन और प्यार भी ऐसा कि उसके सामने औरत मर्द की तमाम प्रेम कहानिया भी फिकी पड़ जाएं वो हिरनी छोटी सी थी तभी राजा साब उसे जंगल से उठा कर लाये थे राजकुमारी के लिए पहले वो खिलोना बनी और फुर सहली शुरू में सब को डर था कि खुंखार शिकारी कुत्ते ड्यूक से खत्रा भी हो सकता लेकिन भगवान की चकुछ और ही थी ड्यूक ने जोली से सिर्फ दोस्ती नहीं की उससे प्यार भी करने लगा मांस खाने वाले जानवर का हिरनी से प्यार है ना जीव बात हास पास के दूसरे कुत्ते जब कभी जॉली पर चपटने आते तो ड्यूक ने भगा दे था और ये प्यार एक तरप नहीं था जॉली की भी ड्यूक के बिना सुगा नहीं होती थी ड्यूक के पाउं में एक बर चोट लगी तो जॉली तब तक उसके पास बैठी रही जब तक की वो फिर चलने परने के काबिल नहीं हो गया एक बार जॉली बिमार पड़ी तो ड्यूक दिन रात उसके पास ही बैठा रहा और जॉली जब चलने परने लगी तो ड्यूक खुशी से जैसे नाचने लगा और जॉली भई वो तो हमेशा नाचती रहती थी राजकुमारी ने उसके गले और पाउं में घुंगरू बांदिये थे ड्यूक के साथ शाही बाग की हरी भरी लॉन में कलोल करती हुई जो पुथि रखती नाचती चोकणियां भरती तो सारा वाता वरंग उसके घुंगरूं से संगीत मैं हो जाता दरसल ड्यूक और जॉली का प्यार एक रुमानी गीत की तरह था जॉली उस गीत की स्थाई थे तो ड्यूक अंतरा जॉली साथ थी तो ड्यूक आलाप वो आलाप वो गीत राज महल राज दरबाग शाही बाग सब जगा सब जगा लहरा कर प्रेम का जादू पहलाने लगा था बिन मा की नन्नी राजकुमारी कुछ जॉली के साथ हमेशा हस्ती केलती रह ली थी मैं भी जीवन में पहली बार प्यार के मर्म को समझने लगा और मेरा मन एंगलो इंडियन एलिस के प्रेम से महिकने लगा था आया आया क्या आया जा हम नहीं बोलता अच्छा नाराज हुई रूट गई तो तुम आया आया क्यों बोलता है हमारा नाम एलिस है एलिस हम तुम्हें अच्छा तुम हमको एलिस कह नहीं बूलाता अच्छा निशी स्सक्रीज़स अब बोलो क्या गहता तु एई उतर देखू ना लॉन में कहां ओ उतर लॉन में ड्यूक जॉली के सामने बैठ कर कैसे उसे निहार रहा है कैसा सच्चा लव है दोनों में काश कोई हमको ऐसा लव करे तो हम तो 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 क्या यूट नौटी बोई नौटी बोई तो ड्यूक है चोल रे रे ये आज जॉली को लाल जरी के कपड़े क्यों पहना आया वही बिल्कुल दुलन के तरह सजी हुई है क्या ड्यूक से इसकी शादी हो रही है शादी नहीं आज इसका वो क्या बूलता है जो वनियर की बाद आता है हाँ आज इसका वर्षकाट है वर्षकाट अच्छा च्छा यानि हैपी बर्ड़े है बर्ड़े नहीं बुद्धू आज से ठीक एक बरस पहले महराज इसे जंगल से पकड़कर राजमहल मिलाये थी हाँ राजकुमारी को वो दिन याद था कल उसने गोल्डन इम्रोइड़ेट रेड कलर का वेल्विट क्लोथ मंगवाया और टेलिर को बुलाकर जोली की नाप का ट्रेस बनवाया ओ अच्छा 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 तो फिर तो भई अपने भास बुला लेता है एक मिनिट भी अलग नहीं होता उससे यह तो वही बात होई ना दो प्रेमी एक प्रेमी का अच्छा सुनो एलिस क्या राजकुमारी जोली को उतना ही प्यार करती है जितना ड्यूक उसे करता है नो-नौ सवाल यह होना चाहिए कि क्या जोली राजकुमारी से उतना प्यार करता है जितना वो ड्यूक से करता है जोली जोली कहां हो जोली एलिस तुम ने राजकुमारी जोली उधर है वो सामने लॉन में ड्यूक के पास ओ फिर ड्यूक के पास पोच गई, ये दुष्ट ड्यूक तो, माघ्या, तुम ड्यूक को डॉग हाउस में बांध कर क्यों नहीं रखते, पापा ने तुम से कई बार कहा, लेकिन तुम हमेशा उसे खोलना छोड़ देते हो, हम पापा से तुमारी शिकायट करेंगे, कि तुम ड खाशकुमारी जी भूलोगे, शामा कर दीचे, ड्यूक को मैंने डॉग होस में बांध कर रखा था, मैं इसके खाने का प्रबंध करने इधर आया, तुम इसके लिए कोई मस्बूच जन्जीर क्यों नहीं लाते? शामा कर दीचे, ड्यूक को पकड़ कर यहां से ले जाओ, आज जॉली के साथ हमारी दोस्ती की वर्ष गांट है, देखो कैसा गुडिया की तरह सजाया है इसे हमने, आज दिन भर हम इसके साथ खेलेंगे, नाचेंगे, गाएंगे, ड्यूक हमारे बीच में नहीं आना चाह मैं ड्यूक को अभी यहां से ले जाता हूं, राजकुमारी जाओ, जल्दी ले जाओ, जॉली, आज मैं तुझे अपने हाथ से खाना खिलाओंगी, देख, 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 कैसी मुलायम मुलायम भरीरी घास है यह, खाना खाना है, अरे, यह दुश्ट फिर आ गया, एलेस, यह जाजकुमारी, ट्यूक, यह यह द्यूक मेरे हाथ से घास सीन रहा है, देखो, मागिया को हमने इतना डांटा था, लेकिन, राजकुमारी जी, राजकुमारी जी, माप कर दीजी, यह बदमाश पर जंजिर तोड़कर भागाया, मैं आदीश से लेकर जाता हूं, नहीं मागिया, नहीं, माराज, यूक के साथ जबरदस्ती ना को, जॉली के वर्ष गांट समारुह में इसे भी शामिल होने दो, जॉली की वर्ष गांट की, इसे भी तो खुशी है, खाक खुशी है, पापा, आपने डूक को सिर पर चड़ा के रखा है, बेकि ऐसा ना को, देखो, जॉली तुम्हारी सहेली है, और डूक जॉली का मित्र, तो जॉली का जो मित्र, तुम्हारा भी मित्र, बापा, डूक जॉली का मित्र नहीं, बेरी है, बेरी, देखे, ये जॉली को घास नहीं खाने दे रहा है, देखे, अरे देखे न, ठीकी तो करता है, आज घा वाज खाने का नहीं मिठाई खाने का दिन है एलिस बाग कर अंदर से मिठाई का धाल लें राज कुमारी जॉली की वर्ष गांट यहां लॉन में मनाएगी क्यों बेटी है एलिस तुम घर के सभी नौकरों को यहीं बुलाबागा जो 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 बहुत तुम अपनी जो जो जोगी के सहाध्ना की? संति बाधो बढ़ गए पाप अ मागियां आसे कहिए कि आ पी च्टी ना आने क्यों ना जीए कुम तुम जोली के पीछे नहीं जाएगा नहीं जाएगा यह क्या कर रहे हैं अगर यह जबान से बोल पाता तो सरकार दिवान जी आ रहे हैं लगता है कोई विशेश बात है बड़ी तेजी से आ रहे हैं आईये दिवान जी आईये आईये शमा करें महराज अभी अभी यह एक्सप्रस टेलिग्राम आया है कटक से कटक से जी टेलिग्राम किसका है जी डिए जी पुलिस मिस्टर हमिल्टन का वो किस्मिस के छुटियों में यहां शिकार खेलने आ रहे हैं ओ वाँ बहुत बड़ी है अरे टेलिग्राम का नाम स नहीं वे हमारे पुराने घनिष्ट मित्र भी है पिछली बार जब हम गवर्नर साहब से मिलने कटक गए थे तो मिस्टर हमिल्टन ने हमें अपने घर पर दावत पे बुलाया था और हमने भी उन्हें यहां शिकार खेलने के लिए आमंतरित किया था सपरिवार आमंतरित किय जी है सरकार मैं अभी गेस हाउस में उनके ठहरने और खाने का प्रबंद करता हूं दिवान जी प्रबंद बहुत बढ़िया होना चाहिए जी सर हम भी कैसे भुलकड है असल बात तो अब याद आए जब कटक में हमने मिस्टर हैमिल्टन को क्रिसमस की चुट्टियों में य इसका मतलब यह हुआ कि वे कल यहां आते ही शिकार के लिए जंगल में पहुचना चाहेंगे और वहीं रहेंगे दिवान जी जंगल में उनके लिए सब तरह का बढ़िया प्रबंद होना चाहिए किसी भी चीज की कमी ना रहे और हां हमारे जंगल में शिकार के लिए काफी जानवर तो है ना जी हां महराज हर तरफ काफी है ठीक है तो आप फॉरन सब प्रबंध कीजिए और हाँ मिस्टर हैमिल्टन को अभी टेलीग्राम दे दीजिए कि हम उनके और उनके परिवार के स्वागत के लिए तैयार है जो आगया महराज मिस्टर हैमिल्टन आ रही है मिस्टर हैमिल्टन भी और उनके साथ आ रही है सिल्विया हैमिल्टन महराज हां कौं ओ मागया तू अभी तक यहीं खड़ा है महराज ये डियूक आपके चड़ों में बैठा है न तो अरे हाँ हाँ करल हम भी मिस्टर हैमिल्टन के साथ शिकार खेलने जाएंगे और ये जो ड्यूक है ये भी हमारे साथ चलेगा क्यों ड्यूक तो चलेगा ना है सरकार, सरकार कर ये ड्यूक को जोली के बिना वहां जंगल में रह सकेगा आपको याद होगा जब पिछली बार आप इसको अकेले शिकार के लिए अपने साथ ले गए थे तो ये शाम को जोली के पास वापस भागाया था अरे हां मागया अरे ये ड्यूक उठकर किधर बाद रहा दियूक सरकार लगता है बीतर राज कुमारी जी के कम्रे की ओर गया है जोली बही है ना आरे पागल प्रेम राज कुमारी फिर नाराज होंगी ड्यूक इधर आजाओ मेरे पास क्या कहा पापा कल आप जोली को भी अपने साथ जंगल मे ले जाएंगे हां बैटी ड्यूक बिना जोली के जाएगा नहीं न इसलिए मैं तंग आ गई हूँ इस खुत्ते से नई पापा जोली मुझे छोड़कर कहीं नहीं जाएगी जोली मेरे पास रहेगी बेटी जिद ना करो देखो हमारी इज़त का सवाल है कठक से हमारे बहुती प्रियमित्र मिस्टर हैमिल्टन आ रहे हैं साथ में उनकी पत्नी और बेटी सिल्विया भी शिकार खेलने अब ड्यूक के बिना उनका शिकार सफल नहीं होगा और ड्यूक जोली के बिना जाएग कि मिस्टर हैमिल्टन के साथ उनकी बेटी भी शिकार पार्टी में जाएगी मिस्टर हैमिल्टन की बेटी तो बहुत बड़ी है 22-23 बरस की क्या नाम है उसका सिल्विया मिस्स सिल्विया हैमिल्टन बहुती अच्छी लड़की है दरसल मिस्टर हैमिल्टन ने अपनी बेट के जंगल में शिकार खेलने का प्रोग्रेम बनाया है बेठी मेरी प्यारी राजकुमारी अच्छा एक बात बताओ क्या तुम चाहोगी कि सिल्विया हमारे यहां से निराश लोटे देखो शिकार का प्रोग्रेम तो तभी सफल होगा ना जब ड्यूक भी साथ जाएगा और ड नहीं होगी ठीक है अरे मागिया जी सरकार वही कल जॉली भी ड्यूक के साथ जाएगी कहां है वो सरकार बाहर बरामते में ड्यूक के साथ खेल रहे हैं पता नहीं पिछले जनम में यह दोनों क्या थे माघ्या जी राजकुमारी जी रात हो गई है अब तो ड्यूक को यहां से ले जा अब ही ले जाता हूं राजकुमारी जी चलो चलो अब जटन दिवान जी ने रातों राज जंगल में मंगल कर कमाल कर दिखाया था शिकार के लिए हांका लगाने वाले लोग और शाम को महमानों का मनुरंजन करने वाले लोक नर्तक और गायब भरी संख्या में वहां पहले से ही बुला लिये गए थे मिस्टर हेमिंटर्न तीसरे पहर बंदूक लेकर शिकार के लिए जंगल में गुश गए उसके साथ बंदूक और कार्दूसों से लदे राजा साहब थे ड्यूक था मैं भी था और थे हांका लगाने वाले लोग शिकार खेलने का ये सिलसिला लगातार चार दिन तद चला मिस्टर हेमिल्टन रोज चुठेरों शिकार मार कर लाते वही रात को भूना जाता पकाया जाता और दस्तर खांप सजाया जाता पाँच्वें दिन की सुभा की बात हैं, टेंट के बाहर ड्यूक और जॉली की प्रेम लिला चल रही थी, और मैं एक शीशंद के पेड़ की ओट में बैठा, मुग्दभाव से उसे देख रहा था, तभी पहाड से उतरते हुए, राजा सहाब और मिस सिल्विया का स्वार सुनाए दिया। बाहर क्या है तो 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 सुप्र। यहां थाथ, इसमान थेख रहाए तो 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 मुझ थिर यहां थेखे थाधाए धार क्यों पंखट्श और मुआं दो तूंदेट। पहार की चोटी पर पहों फिसला मेरा अगर आप जल्दी से मेरा मेरा हाथ नहीं थाम लेती तो तो, oh my god, I would have been dead now Thank you, आप ने मेरी मेरी चान बचाए Thank you, thank you so very much मैं सामल कुए है, वो ते मेरी ड्यूटी थी मेरे रहते आपको By the way, my name is Sylvia Sylvia है मेरा नाप जीर Thank you आपने मुझे नाम लेकर बुलाने कादिकार दिया इस करपा के लिए मैं No, no, please, please, no Don't be so formal, dear उस परवत के एकांत में मैंने फॉर्स टाइम फिल किया कि मैं अपने जीवन की सेफटी का भार किसी पुरुश को सौप सकती हूँ I want to open my heart before you Please मुझे जी कहते है Marry soon, marry soon You know In England मुझे कोई मनपसंद जीवन साथ ही नहीं मिला Is it? Yes Even यहाँ कटक के English Society में भी कोई नहीं मिला Strange लगता है इंडिया की ancient culture की जो मैंने study की ancient literature की जो मैंने study की उससे जीवन साथी के बारे मेरे व्यूस पदल करे है आज मैंने मैंने फॉस्स ताइम फील किया कि कि मुझे जीवन साथ ही मिल किया आपका ये ग्रेहाँड आपके पहर से लिपज गया Oh my god लो पीछे पीछे हिरने भी क्या नाम है इसका? Her name is Jolly Jolly? Oh how sweet Jolly Jolly ये जो मेरा greyhound है इसका नाम है Duke You know? Hey Duke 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 You know? ये Duke की sweetheart है Really? Yeah Duke की sweetheart Jolly Yeah, yeah So lovely, wonderful They are a beautiful couple I have seen ये greyhound इस camp में एक मिनिट के लिए भी Jolly से आलग नही होता जानती हो इन दोनों में सच्चा प्रेम है इन दोनों को देखकर मैं देखो darling देखो डार्लिंग देखो ना ये जोली कैसे तुमा प्यार भरी निगाहों से देख रही है इसे पता है कि मैं इसे लाव करते हूं इसे इसे रहां लेड़ कि अधियू रही है तुमा रही है इसे रही है ये ये निख रखाव्ती है जुमा जूर ये जूरा लेड़ लेड़ आए जॉली ब मेचा पहुँ एक मिलें लुको जाती है जानती हो इस हीरणी के साथ तुम इस वक्तarna वां कन्या शकुन्तला लग रही हो और आप किंग तुश्यंत मेट पोरी चुदा एक बात बताओं यह जो जॉली है यह जॉली यह मेरी बेटी के समान है तो फेर आपकी टू रॉटर सुई एक राज कुमारी और दूसरी जॉली मैं दोलो को लाइक करती हूँ I assure you Mr. Dushyant I mean dear Singh Day I love you seriously I love you Sylvia oh daddy's coming daddy I'm here oh I'm not your voice सुना अब कोट शिप चल रहा है तेड़ी बाप तुम्हार ममी बेकार वरी कर रहा था ओ सिल्विया ममा हम वरी कर रहा था तुम तुम्हे इतनी देर कहा लगाई Sylvia ममी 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 Mr. Singh Dev तो अज मेरी लाइशाएव की अच्छ मेरी लाइशाएव की बाहर पाव षर जिप कर गया था इनो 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 और रहा है अच्छ किया और चाहाईए I see I'm happy to see you safe and sound ममी Thank you Mr. Singh Dev you're an angel Angel जंगल में शिकार कहलता है Mr. Singh Dev आज हमारा लास्ट है शिकार का, कल आर्ली मॉर्निंग हम कटक के लिए चलतेगा, आज हम खुब शिकार केला मांग टाया है, टेल में, कब चले, लंच के फॉरण बाद, राइट, नव लेडिज, लंच इस वरी, आउ, खाना खाये, खमाँ, मागिया, मागिया, जी सरकार, जी सरकार, तुम ड्यूक और अपने आग्मियों कलेकर आगे चलो, जो को सरकार, लेकिन सरकार हम चैंप से कफी दूर आगे हैं, लगबाद चार मिल दूर, और उधर दिखे पूरब की ओर, काले बादल उठ रहे हैं, अरे हाँ, आंधी पानी के आसार नज़रा रहे हैं, समय से पहले ही अंधेरा होता जा रहे हैं, हम जल्दी शिकार ढूना मांग ठाया, जल्दी, अधिये मस्का हैं, जल्दी शल्दी, अधिये मस्के हैं, अधिये शाल गें, जल्दी मसे अधिये अधिया हम पारीश होया है प्योग। लगता है केम की तरफ ठाकिया, जॉली के पास। प्योग। अरे अर्ण कम्रा हर्ण विस्वान कुछा। तुम लोग कहा भाई मैं। अन्याय मर्या वादू। अन्याय शकार। अन्याय शकार। इस आंधी पाली अर्ण दिल में कहां जूने उने। ये चंडी माता ह। हमारे महराज की रक्षा करना ह। अचानक ये पुलाय कैसी आ गई। मिस्टर हेमिंचर। मिस्टर हेमिंचर। मिस्टर हेमिंचर। आरा कोचषय नाै। आज आज नहीं और रहे नहीं तरिप भी आपके पासा हो नहा हो मैं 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 आपके राइड़ाइड़ाइड़ में हो ऑनी तरिप आपके अपके वह दिनर के लिए गौश्ट बिलकुल नहीं है? बिलकुल नहीं हुजूर हमिल्टन νशाब रोज जो शिकार मालकर लाते थे वो ह trail हम पका कर फरोश्टे थे आज जो कोई शिकार लाएं है हुजूर ये तो बहुत ही बुड़ा वसा थे हमारी नाग कट जाएगी। जल्दी से शहर से कुछ मंगवाया जा सकता है क्या। सरकार मंगवाया तो जा सकता है। लेकिन बारिश और तूफान के कारण सब रास्ते बंद हो गए। चारो तरफ पानी पानी है सरकार। कोई जीप या कार भी तो नहीं जा सकती। पूरे चौदा मील का सफर है महाराजे। आज बिना गोष्ट के ही डिनर बनने दीजिए। मजबूरी जो है। ओफ़। ये दिवान साब ने भी ठीक से प्रभंदा नहीं किया। हम उसे दंड देंगे। आज हमारी नाग कटके। मैं मान के सामने हम क्या मूले कर जाएंगे। मिस्टर सेंग डेव आप क्यों वरी करते हैं। आप क्यों आपसेट हो रही है। पिशली चार दिनों से हम बढ़ी लँच औ डिनर खा रही है। आज सिंपल फूद ही सही। वाट से सिल्विया। वाट सिल्विया तो उधार इंडियन और लोगों के साथ डैंस कर देगा। जाले, तुम और सिल्विया सिंपल फूद खाओ। तुम तो जानती हो के ब्रिटिश आर्मी का ये करनल और कटक का डियाईजी बिना मास मचली के कभी खाना नी खाता। हम 100% नन विजिटेरियन हैं। आज आज हम फस्ट करेगा, फस्ट! फस्ट हेल्थ के लिए अच्छा होता है रहा? फस्ट? Mr. Hamilton, आप अप उपभास करेंगे? मैं बहुत ही शर्मिंदा हूँ जो अपने प्रिये महमानों को मनपसंद खाना भी नहीं खेला पा रहा हूँ देखें, आदी तूफान ने सब गड़ड कर दिया है, गोष्ट का इंतजाम नहीं हो पा रहा है मेरे लिए कितनी शर्म की बास Oh no no Mr. Singh Dev, आप शेम फिल ला की जोई आज अमने शिकार नहीं मारा तो नहीं बना दिनर हमारा बस आज रात Fast, fast, fast Fast? Oh no dear, तूम कैसे fast रख सकते हो? अब इतनी बड़ी प्रिंस के मेमान हो तूम तूम, प्रिंस विल फिल इत, क्यो Mr. Singh Dev? Madam, मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा मेरे प्रिंस मेहमान आज भूखे रहेंगे Oh Mr. Dev, अगर आपको हमारा fast करना पसंद नहीं तो हमारी एक suggestion है I mean, सुझाओ जल्दी कहिए, कहिए न Colonel Hamilton आपके लिए तूम अपनी जान तक देने को तैयार है Thank you, thank you हमारा suggestion सिंपल है केंप में आपकी वो हिर्नी Jolly है न? Jolly Jolly Oh yes, Jolly ऐसे हिर्निया जंगल में बहुत मिल जाएंगी आपको कल कोई दूसरी पकड़ कर ले जाएगा अज Jolly को हमारे डिनर के लिए लेकन लेकन Mr. Singh Dave अगर आपको Jolly इतना प्यारी है तो रहने दीचे नहीं माडम Mr. Hamilton जैसे मैमान की तुलना में Jolly का कोई मातव नहीं है मैं अभी Thank you Thank you my dear friend You are Jim of a man Jolly का गोष्ट बड़ा सौफ्ट और टेस्टी होगा I know लेकिन लेकिन Jolly की माँ मैंने उसे बचन दिया था प्रण किया था और आज मैं उसे Correct Correct I say correct आप Jolly को हमारे हवाले कर रहे हैं जैसे Jolly की मदर नहीं उसे अपने फेट में रखा था उसी तरह हम उसे अपने फेट में रखेगा हम Jolly का मदर बनेगा हम बनेगा उसका मदर समझें मदर क्यों नहीं क्यों नहीं मागिया मागिया जी सरकार हुकम सरकार जाओ और जॉली को यहां लेहाओ जी अभी लाता अभी लाता डालिंग हमारे सूटकेस से शिकार का वो बड़ा नाइफ निकाल हूँ वो लंबी चुन जॉली को देखकर नहीं आया जाके देखता मागिया तु मालिक जॉली को लेकर यहां क्यों खड़ा सरकार यह ड्यूक तो एक कुत्ते के भॉकने से रुख गया नावा है कहीं का और तुने इसे खुलाजियों छोड़ रखा हा जॉली को हमारे हावाले कर और इस ड्यूक के गले में जंजीर डालकर उस सभाले शीशम के पेड़ से बांदेश है जल्दी कर जो हुकम सरकार यह ग्री हाउंड जॉली को बचाना चाता है नहीं मिस्टर हामिल्टन यह डॉकर लाँ परवा है हराम खो रहा है यह लीच यह जॉली हासे जॉली जॉली वेरी गर्ड खंसामा भारा तुम लोग इस जॉली को पकड़ो हम ने खी बार में यूब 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 प्रम इस भी जॉली इस जॉली ठीया से जॉली तुम धिछयोए प्रिक मत्पर में बारा रुब जॉली अम्टन यह जॉली जॉली प्रम भार में उड़ी वघभ उकी खाय आपाऊजाए आफ दो, दो! जाजी, सिल्विया, जाजी, सिल्विया, जाजी वह ग्रे हौण अपनी फ्रेंड को गफ्रेंड को इसम्री से बच्छाना चाहता था जाजी, आप! यह जो अजुड ये दिखव सिल्विया हमें की इस रोक से कैसे इस हिरने का गलक करते है एंध्र नो यो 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 योगओ वागगई कि अगाइ! कि तसे सेंगे! कि अधे! कि अधे भर मैंघे, स्याआanced ए्याइ! कि मी अधे आपा, इजा पाला है! लिख भूठी है जह दो फिर समय इप वाफ अप्लिल्य न畏से एक ब्हूमत भव मेलं गहाँ अभाल स्य अभाल इसे छो अभाँ और जतिन उस रात चौली का गोश्ट कई रूपों में डिनर डिबल पर परोसा गया अपने प्री महमान का मन रखने के लिए राजा साहब भी उस डिनर में शामिल हुए लेकिन ज्यों ही उन्होंने जौली का गोश्ट मुँ में डाला उजैसे उनके हलक में अटक गया उन्हें उपकाई आ गई दूसरे दिन महमानों का कापिला जंगल से वापस चला रात को जिस जगा पर जौली का वद हुआ था ड्यूक पांगल की तरह उसके चक्का लगा रहा था खुन से ही लाल हुई मिट्टी को सूंग रहा था उसकी हालत देख मेरा अपराधी मन खुन हात मगलानी से रो इठा राट को राट को राजा सहाथ के खुक से मैं ही तो जौली को उस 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 बत्स तल पर लेकर गया था ड्यूक को मैंने मैंने नौकरों की साहिता से चंजीर से पॉंध कर पड़ी मुश्किल से जीप में अपने साथ बैठाया काफिले के पीछे पीछे जीप चल दी तू भी ड्यूक भॉंगता रहा भॉंगता रहा मेरी गिरफ्त से चूटकर संचीर तोड़कर बाहर कोटी के कोशिश करता रहा जीप के आगे राजा साहब की कार थे वो बार बार पीछे मुड़ मुड़ कर देखते थे अनकी आखों में अजीप सी निराशा, जुंजलाट और पीड़ा थी पांच दिन पहले जंगल की तरफ आते समय सिल्विया राजा साहब के साथ कार में बैटी थी लेकिन अब अब लोटते समय वो अपने मम्मी डेडी के साथ दूसरी कार में बैटी थी लगता था जैसे जॉली के वद्ध की दुरगटना ने उसके और राजा साहब के बीच दीवार कीच दी थी जैसे उसका प्यार मूक गरणा में बदल गया हो तीनों महमान कटक वापस चले गए और चब जब राजा साहब अपने महल में पहुँचे तो उन्हें लपलपाती गरणा का मूर्थ रूप देखने को मिला पापा पापा मेरी जॉली का है कौन जॉली बटा हां वो वो पापा आप आगए वो नहीं आई वो नहीं आई आई आजाएगी बटा आती होगी पापा पापा आपने उन गोरे महमानों के साथ शिकार पर जाते समय मुझे वचन दिया था मुझे वचन दिया था कि आप मेरी जॉली को सही सलामत वापस लाएंगे पापा वो आपकी छोटी बेटी है लेकिन पापा मुझे नौकरों ने बताया कि हाँ पापा आप तो किसे को भी गोली से उड़ा सकते हो आप बहुत बडे शिकारी हो ना यह क्या करी रहे है तुम बीटी पापा पापा आपने कभी जूटने बोला आपने मुझे भी अमेशा यह सीख दी थी ना कि जूटना ही बोलना चाहिए लेकिन हाँ जब खुद जूट बोल रहा हूँ पापा सच क्यों ने बोलते क्यों ने बोलते कि राज जंगल में उस उस गोरे राक्षस ने मेरी जॉली को मार के खा लिया था पापा क्यों ने बोलते हैं सच बेटी वो हैमिल्टन हमारा मैमान था ना मैमान की जप पूरी करनी परी सो अगर वो मैमान आपकी इस बेटी का भी खून पीना चाहता तो क्या हस्ते हस्ते पिला देते बेटी ये तू क्या क्या रही है एक मामूली सी हिरनी के लिए इसकदर दुखी हो रही है तू तू फिकर मत कर मैं आज ही जंगल से तुझे जॉली से भी सुंदर एक और हिरनी मंगवा दूँगा अब आज क्या कह रहा तो आप मानते हैं ना आप मानते हैं ना कि मेरी जॉली को मेरी जॉली को अपनी छोटी बेटी को मार कर अपनी छोटी बेटी को मार कर रहाइ कुछ बहीं के ढ wonders, बखिलना ने वाइनगरिक नेतिता हुआ अध्य करते हैं और मुझा रहे हैं तोी और रहने असलिखोवoured म कुछा हिए आप दूसा कुछ था रहे हुआ झारा है। आप एक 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 बड़ी नद्रेते आप मुझा दोयाओ कर डूँμε गहां अलैस अलैस में आपने मान आप मैं कि अलसे मारा कुप्रो आप ठीक आप अत्याहर दॉसके अत्याहर हाँ मर आप तैयाहर हो एक बाइ विर भी भी आ हमें अप्रैकN ऐले तो, इए चह एले जरे वे अरे कोईर राज कुछत्मारी और बादी भी डायन से बादी है सुनो, बिटी, सुनो एलिस, एलिस, जरह देखो तो यह राज कुमारी कहा चली गई है उससे भी कुछ करना बैठी, जाओ से पर एलिस, आप ठीक है, बोलिये कुछ बहुझे, पतानी में- बहुंअब देखे ELK भी कहा तानी पतानी पतार्ट ओघ्रिस, जरूए देखे राज़ करना जाने. आसा- AEN पतानी हुए और भाग गया, फिर भाग गया. और भाग गया? कैसे भाग गया? तूने उसे क्या भाग गया? महाराँ, मैं एक शहाँ चाहता हूं, मैंने उसे बहुत बड़ी मस्बूत जण्जीर से बादा था. लेकिन वो उसे भी तोड़कर भाग गया. एक तुम गायब हो गया मैं सब जगा ढूंडा है लेकर वो वो कहीं नहीं मिला हमारा जी अब वो यहां कैसे मिलेगा वो जंगल में अपनी जॉली को ढूंडने गया होगा और जॉली जॉली तो यहां है एरे पास इसकी चमकती हुई डरी हुई जॉली चल चल आती हुई बड़ी बड़ी आखे मुझे साब लिगाई दे जॉली मुझसे कह रही है मेरी रक्षा कर रहा जॉली मुझे मेरा वो प्राड़ी हाथ दिला रही है जुब मैंने उसकी दम तोड़ती हुई मा को साक्षी मांग कर दिया था कि मैं जॉली को अपनी बेटी की तरह पा लूगा हमेशा जी जान से उसकी रक्षा करूगा जॉली मेरी बेटी मैं अपना वो प्रण पूरा नहीं कर सका मैं अपना वचन पूरा नहीं कर सका मैं वाफी हूँ मैं अत्यारा हूँ मैं वाफ कर दे मैं मैं वाफ कर दे मैं मुझे इस तरह ग्रणासना देख पटा मैं वाफ कर दे मैं वाफ कर दे एकियों मैं वाफ कर देए कि अ वाफ थावकर रिए थावकर वाफ कर दवकर ईए व향़कर पापन देए और उस दिन के बाद उस राज महल का संगीत भिखर कर तूट गया जतिन तूट गया हर्श और उलास की जगा विशाद चा गया राजकुमारी ने अपने पिता को ख्षमा नहीं किया पिल्कुल भी ख्षमा नहीं किया और सिल्विया सिल्विया ने भी राजा से कोई संपर्क नहीं रखा ग्रणा के उस आघात और पश्चाताब की आग से राजा सहाब ऐसे बिमार पड़े कि उनकी आलत भागलों जैसी हो गई जब कुछ स्वस्थ हुए तो उन्होंने पहले अपने पहले अपने शिकार के शौक को तिलांजली दे और फिर रियासत भर में डूंडी पिटवा कर हिरन हिरनियों के वद्ध पर प्रतिबंध लगा दिया स्वाधिन्ता के बाद रियासत का भारतिय ग्णतंत्र में विलाय हुआ तो राजा सहाब का सामराज सिमटकर अपने महल की चार दिवारी तक सिमित रह गया वो सब मैं जानता हूं चाजा जी राजकुमारी की मृत्यू के बाद से राजा सहाब की हालत तो उस राजमहल के अकिले बंदी जैसी हो गई थी उस कुत्ते का मतलब ड्यूग का क्या हुआ ड्यूग बेचारा ड्यूग राजा सहाब ने उसे बहुत ठुटवाया मैं खुद हफतों उसे जंगल में ढूटता रहा जंगल की खाक चान मारी मैंने लेकिन वो नहीं मिला तो फिर आप कैसे मानते हैं कि उस दुरखटना के 26 बरस बाद वो आज भी इस जंगल में हैं जतिन बिटा अगर तुमने ड्यूग और जॉली का प्रेम अपनी आखों से देखा होता ना तो तुम भी यही मानतें ड्यूग की आत्मा जन जनमांतर से जॉली से बंदी हुई थी जंगल में जिस जगा जॉली का वद्ध हुआ था वो ड्यूग के प्रहणों का तीर्थ बन गई होगी बटा तीर्थ कि अब फिर उटकर दर्वाजे पर पहुंच गए कि इसी जंगल में जतिन वो रो रहा है पेटा वो रो रहा है मैं उसकी आवाज पहचानता हूँ कि आवाज नहीं जॉली की करूणा और याचना से भरी दो आखे भी दिकाई दे रही है जतिन अ कल रात कल रात सपने में चाचा जी अधेरी रात में आप आप कहां जा रहे हैं दियूग शिक्षवा मांगने जॉली शिक्षवा मांगने उन दोनों के चमादान से ही मैं शाप मुक्त हो सकता मरी आत्मा को शान्ती मिल सकती है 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 चाचा जी चाचा जी सुनिये सुनिये चाचा जी जे जो जो बदो को जो जो जोतो जोता है जो जो विलाप अभियाप ओडिया कहानिकार कालिंदी चरण पाणिग्रही की लिखे कहानी मानसेर विलाप पर केंद्रित ये नाटक सुन रहे थे हिंदी नाटे रोपांतरकार थे चिरंजीत नाटक में भाग लेने वाले कलाकार थे नीरज शर्मा, बाबला कोचर, अशोक मलकानी, सुरेंद्र सागर, किशोर सहिजानी, सुनीता ठुकराल, ममता मलकानी, कुमकुम जैन और बेबी सुहानी प्रस्तुती सहयोग विजयलक्षमी शर्मा का था और नाटक के निरदेशक थे विनोध कुमार नाटक के सम्मंद में आप अपनी प्रतिक्रिया हमें cdu.air at gmail.com पर भेज सकते हैं झाल